आप में से सफी को पता होगा कि भैस चारा खाती है पर हम आपको यदि ये बताएं कि भैस ने सो ना खा लिया तो आप शायद इसे मजाक सो सकते हैं लेकिन ये सच बात है महराश्र के वाशिम से एक अजीबो गरीब माबला सामने आया है यहाँ एक भैस ने लाखों रुपए का मंगल सुत्र खा लिया इतने महंगे मंगल सुत्र को भैस के पेट से निकालने के लिए भैस का पेट चीर ना पड़ा इसके बाद भैस के पेट में कुल 65 टाके लगाने पड़े और मंगल सुत्र निकाला गया जी हाँ बेरिसल पूरा मामला महराश्ट के वाश्यम के सारसी गाउं का है कुछ ऐसा हुआ कि भैस ने गलती से सोना खा लिया था बता दे के किसान के पत्नी नहाने से पहले अपने मंगल सुत्र को निकाल कर एक प्लेट में रख दिया नहाने के बाद वह दूसरे कामों को करने लग गई जिससे मंगल सुत्र से उसका ध्यान भटक गया कुछ घंटों के बाद जब उसे याद आया तो ढूड़ा लेकिन प्लेट से मंगल सुत्र गाइब था फिर महिला को याद आया कि जिस प्लेट में उसने अपना मंगल सुत्र च्छी पाया था उसमें रखी चीजें उसने तो भैंस को खाने के लिए दे दी थी अपके सान और उसकी पत्नी संकोच में पड़ गए आखिर अपकी आ क्या जाए चुकि मंगल सुत्र के केमत 25 लाख रुपए के आसबास थी तो उसे निकालना भी जरूरी था और भैंस का इलाज भी जरूरी था लेहाजा किसान ने इसके सूचना डॉक्टरों की टीम को दी जिसके बाद डॉक्टरों की ओर से भैंस को सीधे जानवरों के अस्पताल लाने को कहा जाता है और फिर किसान अपनी भैंस समेत वहाँ पहुंसता है अब डॉक्टरों ने बकाइदा पहले भैंस के पेट को स्कैन किया उसके बाद पता चलता है कि भैंस की पेट में कोई धातु चिपी है अब इसके बाद डॉक्टर की ओर से भैंस का आपरेशन किया जाता है अब जब भैंस का पेट चीरा गया तो वहां मौझूद सारे लोग हैरान रह गये आखिर में सोने को निकाल कर फिर से आपरेशन किया जाता है हलाके फिलाल बताया जा रहा है कि भैंस की हालत ठीक है और किसान को उसका सोना भी मिल गया ऐसे में आप से भी गुजारिश है कि ऐसी किसी भी तरह की लापरवाही से बचें ऐसे में बेजुबानों की जान भी जा सकती है और आपका धन तो जाएगा ही आपका झालसर 높ेट कि अशका झालसर अबुबान priests समें में धन मुलकाणे की जा सकता है विए और आर आपका पका ऑ हुआशा है